शिमला मिर्च और आलू की सब्जी नाम सुनते ही मुंह में पानी आता है दोस्तों। आज हम आपके लिए तरी वाली आलू शिमला मिर्च की सब्जी लाए हैं और इसको बनाना बहुत आसान है और इसमें ज़्यादा मेहनत भी आपको नहीं करनी पड़ेगी। हमने यहाँ पर प्याज ले लिया है, तीन बड़े प्याज लिए हैं और बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिए हैं। लहसुन की आठ दस कलियाँ ली हैं, शिमला मिर्च लिया है, आलू लिया है, उबला हुआ आलू है। तो यहाँ पर हमने दो बड़े आलू लिए थे और हमने गैस को ऑन कर दिया है। एक बर्तन रखेंगे और इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल से भी इसको बना सकते हैं या जो तेल खाते हैं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी तेल में हम डाल देंगे शिमला मिर्च, जो कि हमने काट कर साफ़ कर ली थी। और इसको हम ज़्यादा देर तक नहीं फ्राई करेंगे, बिल्कुल थोड़ी देर हमको फ्राई करना है, नहीं एक मिनट से भी कम, हमको आधा मिनट ही इसको फ्राई करना है। जो इसका जो पानी होगा वो निकल जाएगा। तो थोड़ा सा हम इसको फ्राई करेंगे और उसके बाद हम इसको बाहर निकाल लेंगे और इसी तेल में हम आलू भी डाल देंगे। आलू को भी हम इसी तरह आधा मिनट के लिए फ्राई करेंगे। आलू और शिमला मिर्च को जब आप फ्राई करके बनाएंगे तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है दोस्तों। और ये सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बच्चे और बड़े सभी इसको बड़े ही चाव से खाते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो आप लोग देख सकते हैं कि आलू भी मैंने डाल दिया है और आलू को भी हम फटाफट से आधा मिनट के अंदर ही इसको हम बाहर भी निकाल लेंगे। और ये जो हमारा तेल बचेगा इसी तेल से ही हम सब्जी को बनाएंगे। ये तेल हमारा बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ है और इसी तेल में हम सब्जी बनाएंगे। सब्जी बनाने के लिए हमने खड़े मसाले लिए हैं, तो खड़े मसाले आपको लेने हैं। यहाँ पर हमने आठ से दस काली मिर्च ली है, जीरा लिया है आधा चम्मच, और हमने यहाँ पर तेज़ पत्ते लिए हैं दो। और उसके बाद हम इसमें हरी इलायची डालेंगे, दो हरी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का डाल देंगे और इन मसालों को हम भून लेंगे। मसाले जब हमारे पक जाएंगे तब हम इसमें जो हमारा बड़ा बड़ा कटा हुआ प्याज है उसको डाल देंगे। ना तो आपको यहाँ पर प्याज को पीसना है और ना तो कद्दूकस करना है, ऐसे ही खड़े खड़े आपको प्याज भी डाल देने हैं और प्याज डालकर लहसुन भी डालेंगे। इन दोनों को हम अच्छे से भून लेंगे, फ्राई करेंगे। जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते तब तक हम इसको भूनते रहेंगे। लगातार हमें भूनना है और हम यहाँ पर नमक भी इसी में ऐड कर देंगे ताकि ये जो हमारे प्याज और लहसुन है ये जल्दी से पक जाएं। तो इसमें हम नमक ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसी में मसाले भी ऐड कर देंगे। इसी क्रम से आप इस रेसिपी को बनाइए दोस्तों, ये बहुत टेस्टी बनती है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और यहाँ पर हम डेढ़ चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर पिसा हुआ जो होता है हमारा, जो हमारे बेसिक मसाले होते हैं, उसी से हम इस सब्ज़ी को बनाएँगे। बाहर से कोई मसाला हमें ऐड नहीं करना है। और अब हम इसको चला देंगे। चलाने के बाद अब नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने स्वादानुसार डाल लीजिए। तो यहाँ पर हम एक बड़ा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वादानुसार डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच डाला है और थोड़ा सा पानी भी हमें इसमें डालना है ताकि ये मसाले हमारे चिपके नहीं, जले नहीं। तो यहाँ पर हम बिल्कुल दो से तीन चम्मच के करीब हम पानी डाल देंगे और इसके ऊपर कोई प्लेट रख देंगे या कोई ढक्कन इस पे हम लगा देंगे और एक मिनट बिल्कुल धीरे आंच पे हम ये प्याज पकाएँगे। तो ढक्कन भी हमने लगा दिया है और ढक्कन उठा के देखा है तो हमारे प्याज पक चुके हैं। जो मसाले हमारे हैं वो भी अच्छे से पक चुके हैं क्योंकि तेल बाहर आ चुका है और इसको हम कलछी की मदद से थोड़ा सा मैश कर देंगे ताकि ये हमारे जो प्याज हैं बड़े टुकड़ों में थे तो इनके टुकड़े छोटे हो जाएँगे। और अब यहीं पर फ्राई किए हुए शिमला मिर्च, आलू, ये दोनों चीज़ें हम डाल देंगे। और अभी हमने यहाँ पर गरम मसाला ऐड नहीं किया है दोस्तों, तो इसी कंडीशन में हमें मसाला भी डालना है। गरम मसाला जो हम अभी नहीं डाले हैं तो ये पहले हम आलू और प्याज डालकर अच्छे से इसको चला लेंगे। चलाने के बाद हम यहाँ पर गरम मसाला भी ऐड कर देंगे। ये ऊपर से गरम मसाला पड़ेगा और ये सब्जी कुछ अलग तरीके की ही बनेगी, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। मैंने आपको आलू शिमला मिर्च की इससे पहले भी रेसिपी दी है, आप लोग वो भी देख लेना, उसका तरीका कुछ दूसरा है। और यहाँ पर मैंने आधा चम्मच आधा चम्मच से भी कम मैंने गरम मसाला यूज़ किया है और दो टमाटर लिए हैं जिनको मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया था और इसको भी डाल करके हम अच्छे से चला लेंगे। और इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आप चाहें तो थोड़ा सा ही डालिए, अगर आपको ग्रेवी नहीं पसंद है तो आप पानी कम डालिए। और हमारे यहाँ तो सभी को ग्रेवी पसंद है तो इसलिए हम यहाँ पर रसे वाली शिमला मिर्च बनाएंगे। तो इसमें हम लगभग डेढ़ गिलास पानी डालेंगे ताकि ये हमारे घर में सबको पसंद आए, तो इसलिए हम पानी बढ़ा रहे हैं। आपको अगर ज़्यादा पानी नहीं पसंद है तो आप पानी थोड़ा कम रखिएगा। तो डेढ़ गिलास पानी हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से हम चला देंगे। चलाने के बाद हम इस पे ढक्कन लगाएंगे। तो हम इसमें लगाएंगे एक सीटी, सिर्फ एक सीटी से ही हमारी सब्जी ये पककर तैयार हो जाएगी, क्योंकि हमने इसको फ्राई भी किया है इसलिए हमको ज़्यादा नहीं पकाना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि सीटी भी आ चुकी है और सब्जी हमारी पक चुकी है। और अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद जब हमारा प्रेशर निकल जाएगा, कुकर का पूरा प्रेशर निकल जाएगा, तब हम ढक्कन को खोलेंगे और आप लोग देख सकते हैं कि ये सब्जी हमारी बनकर तैयार है। बिल्कुल रसे वाली सब्जी बनकर तैयार हुई है। इसको आप चावल के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगेगी। और पूड़ी के साथ अगर खाना चाहते हैं तो ये पूड़ी के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है। पराठा, रोटी, नान, चावल आप चाहे जैसे इसको खाएं, ये आपको बहुत स्वादिष्ट लगेगी दोस्तों। रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, बनाइए और अपनी फैमिली के सभी मेंबर को ये खिलाइए। Thank you.